प्यारे बच्चों, कैसे हो तुम सब? बच्चों, यह बताओ तुम्हें चश्मा लगाना कैसा लगता है? तुमने देखा होगा अक्सर बड़े बुजुर्ग या कुछ लोग पढ़ते या टीवी देखते समय या कंप्यूटर में काम करते समय चश्मा लगाते हैं। लेकिन कई बार लोग धूप में निकलते हैं तब भी चश्मा लगाते हैं। आजकल तो रंग बिरंगे अलग अलग डिज़ाइन के चश्मे बाजार में मिलते हैं। तेज धूप या धूल वाली जगह में चश्मा पहनने से आंखों की सुरक्षा होती है। पर बच्चों, क्या तुमने कभी किसी बंदर को चश्मा लगाए हुए देखा है? शायद नहीं ना। हाँ, लेकिन आज मैं तुम्हें ऐसी ही एक कविता पढ़कर सुनाती हूँ। बंदर ने ऐनक मतलब चश्मा लगाया हुआ है और वो चश्मा लगाकर कुछ काम भी कर रहा है। वह क्या काम कर रहा है? तुम्हारी कक्षा पहली की हिंदी पुस्तक का पाठ बारह बंदर आया पढ़कर जाने। खाकर फल और भटा टमाटर, ऐनक लगाए निकला बंदर। बैठा देखो एक ठठेरा, ठक ठक करता शाम सवेरा। बच्चों, आओ इस कविता को अब एक बार तुम मेरे साथ पढ़ो। खाकर फल और भटा टमाटर, ऐनक लगाए निकला बंदर। बैठा देखो एक ठठेरा, ठक ठक करता शाम सवेरा। कविता की इन पहली दो पंक्तियों का अर्थ है कि जैसे तुम्हें फल खाना बहुत पसंद होगा, इसी तरह बंदर को भी फल फूल खाना बहुत पसंद है। इस तरह कविता की इन पंक्तियों के अनुसार बंदर फल और भटा टमाटर खाकर ऐनक अर्थात चश्मा लगाकर बाहर निकलता है। बैठा देखो एक ठठेरा, ठक ठक करता शाम सवेरा। कविता की आगे की पंक्तियों का अर्थ है कि बंदर फल और भटा टमाटर खाकर बाहर तो निकल गया है, लेकिन बाहर जाकर वह ठठेरा का काम कर रहा है। ठठेरा मतलब समझ आया? ठठेरा का मतलब होता है जो बर्तन बनाते हैं उसे ठठेरा कहा जाता है। चित्र में भी तुम देख सकते हो। तो बच्चों, पुस्तक से अब तुम ये कविता खुद भी पढ़कर देखना। आओ अब इस पाठ से जुड़े कुछ हम अभ्यास कार्य करते हैं। इस तरफ देखो, यहाँ कुछ चित्र दिए हैं और उनके बीच में नाम भी दिए हैं। इन नामों के साथ इन चित्रों की जोड़ी मिलाना है। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहला चित्र है एक। एक गिनती का जो एक लिखा जाता है वो ये इसका चित्र है। अगला चित्र चश्मा, टमाटर, भटा, फल और ठठेरा। अब इनके नाम जो हैं वो आगे पीछे दिए हैं। एक जो लिखा है इसका शब्द कहाँ लिखा हुआ है? देखो यह लिखा है, बहुत सही। ऐनक यह लिखा है, टमाटर यहाँ लिखा है, भटा यहाँ लिखा है, फल यहाँ लिखा है, ठठेरा यह लिखा है ठठेरा। बच्चों, अब इस कविता में जो कुछ शब्द आए थे, इन शब्दों में कितनी आवाज़ें हैं और ये शब्द किस तरह से लिखे जाते हैं, इनकी पहली आवाज़ क्या है, आओ इसे हम एक गतिविधि के माध्यम से जानते हैं। पहला चित्र है भटा का। इसके नीचे लिखा है भटा। इसमें कितनी आवाज़ें हैं? भ टा। कितनी बार तालियां बजानी पड़ी? दो बार, मतलब दो आवाज़ें। पहली आवाज़ भ टा, मतलब पहली आवाज़ भ। इस तरह लिखा जाता है भ। अगला चित्र ऐनक। नीचे लिखा है ऐनक। इसमें कितनी आवाज़ें हैं? बजाकर देखो, चुटकी बजाकर। ए न क। कितने बार चुटकियां बजी? तीन बार। मतलब इस शब्द में कितनी आवाज़ें हुई? तीन आवाज़ें। ए न क। इसकी पहली आवाज़ ए इस तरह से लिखी जाती है। अगला चित्र फल। इसमें कितनी आवाज़ें हैं? फ ल, दो आवाज़ें। पहली आवाज़ फ, यह देखो इस तरह से लिखा जाता है फ। अगला चित्र ठठेरा। इस चित्र के नीचे लिखा है ठठेरा। बच्चों, इस शब्द में कितनी आवाज़ें हैं? ठ ठे रा। कितनी तालियां बजी? तीन। पहली ताली किसके लिए? ठ। दूसरी ताली ठे, तीसरी ताली रा। तो क्या हो गया बच्चों? यह ठठेरा। और इसकी पहली आवाज़ ठ है, तो यहाँ पर देखो लिखा है ठ। अगला चित्र एक। इसके नीचे लिखा है एक। एक में कितनी आवाज़ें? एक, दो आवाज़ें। पहली आवाज़ ए, यहाँ देखो लिखा है ए। अगला चित्र टमाटर। चित्र के नीचे लिखा है टमाटर। चुटकी बजाकर देखो कितनी आवाज़ें हैं इस शब्द में। ट मा ट र, चार आवाज़ें। पहली आवाज़ ट, यह देखो यहाँ इस तरह लिखा है ट। आओ बच्चों, अब हम इन वर्णों से जुड़ी एक गतिविधि करते हैं। अभी तुमने कुछ ऐसे आवाज़ें सुनी जैसे फ, ट, भ, ठ। अब तुम्हें कुछ ऐसे शब्द बनाने बताने हैं जिनकी पहली आवाज़ फ, ट, भ या ठ हो। आओ बच्चों, अब हम एक खेल खेलते हैं। जब मैं कोई शब्द बोलूं और उसकी पहली आवाज़ फ हो तो तुम्हें अंगूठा ऊपर करना है, और जब फ की आवाज़ न हो उसमें तो हमें अंगूठा नीचे करना है। ठीक है बच्चों, अब बता देखो फसल, अंगूठा ऊपर क्योंकि इसमें फ की आवाज़ है। साफ, अंगूठा ऊपर क्योंकि फ की आवाज़ है। कपड़ा, अंगूठा नीचे क्योंकि इस शब्द में फ की आवाज़ नहीं है। माफ, अंगूठा ऊपर क्योंकि इसमें फ की आवाज़ है। अब की बार तुम्हें ट की आवाज़ आने में अंगूठा ऊपर करना है। ट की आवाज़ ना आए तो अंगूठा नीचे। फाटक, है ना ट की आवाज़ इसमें? बहुत बढ़िया। टपक, अंगूठा ऊपर। ठंडा, इस शब्द में ट की आवाज़ नहीं है। ठंडा। लटक, अंगूठा ऊपर। अब इस तरह तुम्हें अगले शब्द में यदि भ की आवाज़ सुनाई दे तो तुम्हें अंगूठा ऊपर करना है। भ की आवाज़ न हो तो अंगूठा नीचे। भात, अंगूठा ऊपर। भवन, अंगूठा ऊपर। भलाई, ऊपर। वेरी गुड बच्चों। अब हम अगला आवाज़ लेते हैं जिसमें तुम्हें ठ की आवाज़ आए तो अंगूठा ऊपर करना, ठ की आवाज़ ना हो तो अंगूठा नीचे करना। गांठ, है ना ठ की आवाज़? पाठ ऊपर, काठ ऊपर और मठरी आवाज़ है इसमें ठ की, तो हम अंगूठा ऊपर करेंगे। ठीक है बच्चों, अब ये खेल तुम अपने दोस्तों के साथ भी मिलकर खेल सकते हो। अगली गतिविधि करते हैं। यहाँ देखो एक बंदर का चित्र है। अब इस बंदर को भूख लगी हो तो बताओ इन दिए गए चित्रों में से वह कौन सी चीज़ को खा सकता है और किस चीज़ को नहीं खाएगा। जैसे पहला चित्र है ऐनक, इमली, पपीता, चरखा और टमाटर। ठीक है बच्चों, तो इसका उत्तर क्या-क्या हो सकता है? इसका उत्तर हो सकता है कि बंदर इसमें से पपीता, टमाटर और इमली को खाएगा। आओ बच्चों, अब इस पाठ से जुड़े कुछ गृह कार्य मैं तुम्हें देती हूँ। इसका पहला प्रश्न है कि तुम्हें यहाँ पहले कुछ वर्ण दिए गए हैं, इन वर्णों को देखकर आगे दिए गए शब्दों में उसे ढूंढकर गोला लगाना है। तो पहला प्रश्न है खोजो और गोल घेरा लगाओ। पहला वर्ण है ए। एक, एक में कहाँ पर ए लिखा हुआ है? यह देखो यहाँ लिखा है ए। खाएगा, इसमें ए कहाँ पर है? बीच में। ठीक है, अब इस तरह तुम और भी वर्णों को देखो, ढूंढकर उनके आगे लिखे शब्दों में गोल घेरा लगाओ। हाँ बच्चों, यह जो गतिविधि है यह तुम्हारे पाठ्यपुस्तक में भी है, तो तुम वहाँ से भी वर्ण ढूंढकर उसमें गोला लगा सकते हो। गृह कार्य का दूसरा प्रश्न है, अगला गृह कार्य है बच्चों, बंदर का चित्र बनाओ। यह काम तो तुम्हें बहुत पसंद है, तो अपनी कॉपी में तुम बंदर का चित्र बनाओ, रंग भरो। ठीक है बच्चों, जल्दी ही हम अगली कक्षा में मिलेंगे।